हेलो दोस्तों, let's crack it की करंट अफेयर सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है और इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि Science and Technology के क्षेत्र में मार्च 2021 महीने में कौन-कौन सी घटनाएँ घटित हुई। तो अब बेसिकली इसरो है या फिर कई सारे सैटेलाइट हैं वो छोड़े गए, ठीक है, और भी चीज़ें हैं जो ब्लैक होल वगैरह से रिलेटेड हैं, वो सब चीज़ें यहाँ पर हिंदी में मैं यहाँ पर बात करूँगा और जो लिखित भाषा होगी वो इंग्लिश वाली होगी, ठीक है। तो ये बहुत वीडियो आसान हो जाएगी और Science and Technology की करंट अफेयर हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। साइंस रिपोर्टर मैगजीन यहाँ पर अभी एक्सेस नहीं हो पा रही है, जैसे ही एक्सेस होगी वो भी यहाँ पर करा दी जाएगी, बट उससे भी अच्छे तरीके से यहाँ पर मैं इसको करंट अफेयर को समझाने वाला हूँ, तो आप इस वीडियो को गौर से देखिएगा। आगे चलें तो हम एग्रीकल्चर के, एनवायरनमेंट के, हिस्ट्री, आर्ट एंड कल्चर के, ज्योग्राफी के Current Affairs पढ़ चुके हैं। ये करंट अफेयर आपको कोई भी नहीं पढ़ाएगा, जनरली सब लोग पॉलिटी और इकोनॉमी के Current Affairs ज़्यादा पढ़ाते हैं, ठीक है। तो मैं उनको यहाँ पर नहीं पढ़ाऊँगा क्योंकि वो आपको हज़ार जगह पर मिल जाएंगे पहले से ही, और यहाँ पर हम उस चीज़ को लेकर के टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर नहीं मिलती हैं, इन सब का मैंने अलग से कंपाइलेशन करके पढ़ा दिया है, ठीक है। तो आगे चलते हैं और लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, और पीडीएफ अगर आपको इसकी चाहिए, very very important, Telegram channel है नीचे और वो बिल्कुल चल रहा है, ठीक है, उसमें किसी भी तरह की दिक्कत नहीं है अभी, तो उसको एक्सेस आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके बारे में जानकारी आपको होनी चाहिए और यहाँ पर आपको पीडीएफ उसकी अवेलेबल हो जाएगी। जो भी पीडीएफ मैं कहूँ टेलीग्राम चैनल पर पड़ी है उसको आप ऊपर सर्च मार सकते हैं या फिर अंदर जा कर के पीडीएफ बॉक्स में आप उसको देख सकते हैं। चलते हैं पहले करंट अफेयर की तरफ और यहाँ पर सबसे पहला करंट अफेयर न्यूज़ में आया वो था आर्कटिका एम। तो नाम से ही स्पष्ट हो रहा है आर्कटिक, तो यहाँ तक तो यहाँ पर क्लियर है आर्कटिक, और ए और लगा दिया है साथ में एम लिख दिया, ठीक है। तो आर्कटिका एम क्या है? तो नाम से ही स्पष्ट होता है कि ये एक आर्कटिक मॉनिटरिंग सैटेलाइट है। मतलब आर्कटिक के क्षेत्र में जो भी चीज़ें यहाँ पर घटित हो रही हैं, वहाँ का क्लाइमेट जैसे चेंज हो रहा है, वहाँ का एनवायरनमेंट किस तरीके से चेंज हो रहा है, उन सबको यहाँ पर मापेगा ये। ये एक तरीके का आपका मॉनिटरिंग डिवाइस है और रशिया ने इसको लॉन्च किया। आपको पता है रशिया आर्कटिक रीजन में पड़ता है। जनरली देखा गया है कि पिछले कुछ सालों में आर्कटिक जो रीजन है उसका टेम्परेचर जितना बढ़ना चाहिए उससे दुगना बढ़ रहा है, ठीक है। तो बेसिकली अगर मैं बात करूं तो 66 एंड हाफ डिग्री नॉर्थ से लेकर के 90 डिग्री नॉर्थ तक का एरिया आपका आर्कटिक रीजन के अंदर आता है और 66 डिग्री एंड हाफ को कहते हैं आर्कटिक सर्किल, ठीक है। तो उससे ऊपर का एरिया रशिया की खबर हमें लगातार देखने को मिलती है कि वहाँ पर जो लैंड एरिया है उसका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है। तो उन सबको ये यहाँ पर नापेगा और इससे फ़ायदा क्या होगा, देखिए क्लाइमेट और एनवायरनमेंट की पता चलेगी तो हमको ये भी पता चलेगा कि ग्लेशियर्स कितनी तेज़ी से पिघल रहे हैं और हमें वहाँ पर जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं, देखिए वहाँ पर भंडार हैं ऑयल और गैस के बहुत ज़्यादा वाले, तो हम वहाँ पर ऑयल एंड गैस का एक्सप्लोरेशन करें या ना करें, करें तो एनवायरनमेंट की किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, क्लाइमेट चेंज का क्या क्या ध्यान रखना चाहिए, उन सबको देखते हुए यूनाइटेड स्टेट्स, रशिया और कनाडा यहाँ पर एक्सप्लोर करेंगे। तो इस मिशन से यहाँ पर काफ़ी कुछ पता लगने वाला है। आर्कटिका मिशन रशिया का फर्स्ट आर्कटिक मॉनिटरिंग सैटेलाइट है, आर्कटिक क्षेत्र के क्लाइमेट और एनवायरनमेंट को नापने के लिए, मापने के लिए, ठीक है। तो नाम दे देगा, आपसे पूछेगा कि कौन सा इसका जो है वो मकसद है, ठीक है। तो अब आपको मकसद क्लियर हो चुका होगा। अगले न्यूज़ की तरफ चलते हैं। देखिए, ये एक इंडिया की स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है इसरो, ठीक है। तो इसरो ने यहाँ पर लॉन्च किया P S L V C fifty one, ये पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल और, और उसका तिरपनवा मिशन ये यहाँ पर है, लेकिन नाम इसका दिया गया है P S L V C fifty one, ठीक है। तो याद रखिएगा फिफ्टी वन इसके नाम में है और फिफ्टी थर्ड ये मिशन यहाँ पर है। अच्छा, इन्होंने टोटल मिलाकर के यहाँ पर 19 सैटेलाइट लॉन्च किए, जिसमें से कि 18 को पैसेंजर सैटेलाइट थे और एक सैटेलाइट जो था वो अलग था, ब्राज़ील का सैटेलाइट था, वो हमने लॉन्च किया। अमेजोनिया वन, नाम से स्पष्ट है, अमेजोन जिनको लंग्स ऑफ द अर्थ कहते हैं, ठीक है, वो सैटेलाइट यहाँ पर लॉन्च किया गया अमेजोनिया वन, ब्राज़ील का सैटेलाइट है, ठीक है। ओके, तो यही सब चीज़ें हैं कि ये इसको लॉन्च किया इसने 2021 में। 2021 में इसरो ने अपना पहला सैटेलाइट छोड़ा और पहले satellite P S L V C fifty one था, उसमें उन्होंने 18 को पैसेंजर सैटेलाइट, एक अमेजोनिया वन सैटेलाइट जो ब्राज़ील का है वो छोड़ा, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको क्लियर हैं। Satish Dhawan space centre Sriharikota in Andhra Pradesh, वहाँ से इसको लॉन्च किया गया। अब इसके अगर आप फीचर देखें तो मैंने बताया कि पी एस एल वी नाम में 51 है, लेकिन ये पी एस एल वी सैटेलाइट द्वारा छोड़ी गई फिफ्टी थर्ड फ्लाइट थी, ठीक है। तो पी एस एल वी ने फिफ्टी थर्ड फ्लाइट यहाँ पर छोड़ी और श्रीहरिकोटा से छोड़ा जाने वाला ये अठहत्तरवां मिशन था, याद रखना, श्रीहरिकोटा से छोड़ा जाने वाला ये अठहत्तरवां मिशन था। और इसी के साथ अगर हम देखें तो इसरो ने यहाँ पर एक मुकाम भी हासिल किया है। इन्होंने चौंतीस कंट्री के 342 सैटेलाइट को अब तक छोड़ चुके हैं, इस मिशन को भी इंक्लूड कर लिया जाए तो, ठीक है। तो अब तक ये इंटरनेशनल कोऑपरेशन दिखाता है स्पेस सेक्टर में कि हमने क्या-क्या चीज़ें हासिल की हैं। ओके, अब ये तो इसरो का काम हो गया। बीच में यहाँ पर आता है अमेजोनिया वन, इसका क्या है मकसद? तो अमेजोनिया वन जो सैटेलाइट लॉन्च किया गया है, इसकी जो लाइफ है वो चार साल है, मतलब हमने मिशन की जो डेट रखी है वो चार साल रखी है कि चार साल में हम कर लेंगे जो करना होगा, ठीक है। ये क्या नापेगा? देखिए अमेजोन फॉरेस्ट में अभी अभी बहुत बड़ी फायर लगी थी, तो वहाँ पर पेड़ पौधे बहुत तेज़ी से डिग्रेड हो रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन तेज़ी से बढ़ रहा है। तो बेसिकली उसको यहाँ पर मॉनिटर करने के लिए लॉन्च किया गया है कि कितना एरिया है जो डिफॉरेस्ट हो चुका है और उसको एफोरेस्ट करने की ज़रूरत है, यानी कि मतलब दोबारा से वृक्ष लगाने की ज़रूरत है। तो ये मिशन इस तरीके से यहाँ पर हेल्पफुल साबित होगा। ओके, तो ये न्यूज़ आपको पता होनी चाहिए, जितने भी पॉइंट्स हैं बड़े-बड़े कवर कर दिए गए हैं। <clears throat> ओके, अब देखिए ये पी एस एल वी, हमने बात की P S L V C fifty one की, तो इसरो का मिशन था। इसी मिशन के अंदर मैंने बताया 18 यहाँ पर को पैसेंजर सैटेलाइट छोड़े गए, उनमें से एक था सिंधु नेत्र सैटेलाइट जो था डी आर डी ओ का। तो डी आर डी ओ का सिंधु नेत्र सैटेलाइट इसको भी इसरो ने लॉन्च किया और P S L V C fifty one mission के साथ ही लॉन्च कर दिया। तो ये जो सिंधु नेत्र सैटेलाइट है ये डेवलप किया गया बेंगलुरु बेस्ड पी ई एस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स ने इसको डेवलप किया था।
और ये डीआरडीओ का ही हिस्सा था और स्टूडेंट्स ने इसको यहाँ पर बेसिकली डेवलप किया था। पर्पज़ क्या है? The satellite is capable of automatically identifying the warship. ठीक है, तो जितनी भी वॉरशिप्स हैं उनको ऑटोमेटिकली यहाँ पर आइडेंटिफाई कर लेगा। And merchant ships in the Indian Ocean region. तो इंडियन ओशन रीजन में कौन सी शिप ऐसी है जो कि वारफेयर है और कौन सी शिप ऐसी है जो कि मर्चेंट शिप है, उन दोनों को डिफ्रेंशिएट कर सकता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसका मकसद आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि ये स्ट्रेटजिकली लोकेटेड एरिया में यहाँ पर बहुत अच्छा काम कर रहा है इंडियन ओशन रीजन में। ठीक है, तो चाइना के अगर कोई भी व्हीकल है, कोई भी यहाँ पर बेसिकली वॉरशिप है या मर्चेंट शिप है, उसको पता लगा सकता है। ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट सैटेलाइट यहाँ पर हो जाता है। आगे चलते हैं, एक मीटिंग हुई global bio India 2021, union minister for health and family welfare, उन्होंने ये इनोग्रेट की और ये इसका सेकंड एडिशन था। दिल्ली में वर्चुअल तरीके से ये जो है सबमिट यहाँ पर की गई। तो नाम से ही स्पष्ट है कि ग्लोबल बायो इंडिया 2021 क्या किया क्या किया जाएगा। तो बायोलॉजी बायोटेक्नोलॉजी क्षेत्र में, बायोटेक्नोलॉजी सेक्टर में इंडिया के क्या क्या स्ट्रेंथ हैं, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं नेशनल लेवल पर और ग्लोबल लेवल पर, उनको यहाँ पर मापने का काम किया जाएगा। हम देखेंगे कि इंडिया का बायोटेक्नोलॉजी क्षेत्र क्या कर सकता है नेशनल लेवल पर, उसके अंदर क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं। और यहाँ पर अनवील की गई नेशनल बायोटेक स्ट्रेटजी, तो ये स्ट्रेटजी के ऊपर क्वेश्चन मेंस में पूछा जा सकता है। क्या है नेशनल बायोटेक स्ट्रेटजी? तो बेसिकली कुछ भी नहीं है, देखिए आप इसको खुद भी लिख सकते हैं। क्या करेंगे? बायो पार्टनरिंग, दूसरी कंट्रीज़ के साथ मिलकर के बायोटेक्नोलॉजी के क्षेत्र में कोऑपरेशन करेंगे, पॉलिसीज़ का डिस्कशन करेंगे, अलग अलग बायोटेक इकोसिस्टम्स के सीईओज वगैरह के प्लान्स को यहाँ पर सुना जाएगा और इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जाएगी। ठीक है, और यहाँ पर देखें तो नए प्लेटफॉर्म्स क्रिएटेड किए जाएंगे कि जो नए आइडियाज़ हैं, नए बेसिकली इनोवेशन है, इन्वेस्टमेंट्स हैं, उनको भी यहाँ पर बढ़ावा दिया जाए। ठीक है, तो बायोटेक्नोलॉजी के क्षेत्र में क्या क्या इनोवेशंस हुए उनको आइडेंटिफाई किया जाएगा, प्रोडक्ट्स क्या क्या हैं बायोटेक्नोलॉजी के, क्या क्या यहाँ पर सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही हैं, टेक्नोलॉजी क्या है, इंटरनेशनल कंपनीज़ का कोऑपरेशन किस तरीके से बढ़ाया जा सकता है, स्टार्टअप्स को किस तरीके से बूस्ट किया जा सकता है, रिसर्च किस तरीके से और ज़्यादा बढ़ाई जा सकती है, उन सब के ऊपर यहाँ पर काम किया जाएगा। जो ग्लोबल कंपनीज़ हैं, इंटरनेशनल कंपनीज़ हैं, उनसे बड़े बड़े कॉन्ट्रैक्ट उनको अट्रैक्ट किया जाएगा कि आइए इंडिया में इन्वेस्ट कीजिए, इन्वेस्ट इन इंडिया। ठीक है, तो ये सब काम इस बेसिकली स्ट्रेटजी के अंदर किए जाएंगे। और भी सत्तर पॉइंट्स आप यहाँ पर लिख सकते हैं, बट जितना पेपर के हिसाब से काम का है उतना ही पढ़ने में फ़ायदा है। ठीक है, तो ये थी ग्लोबल बायो इंडिया 2021। तो ये मीटिंग यहाँ पर हुई और ये चीज़ें देखने को मिली। एक यहाँ पर इसरो ने और मुकाम हासिल किया है। इसरो ने यहाँ पर क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है और इन्होंने बेसिकली किया क्या, देखिए इन्होंने दो अपने स्टेशन लिए, टू इंडियन ग्राउंड स्टेशन लिए और उनके बीच में मैसेजेस भेजे। ठीक है, और वो मैसेजेस क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन टेक्नोलॉजी से भेजे। अब इस टेक्नोलॉजी का फ़ायदा क्या है, तो यहाँ पर देखिए, देखिए अगर इस येलो बंदे को, इस ब्लू बंदे को कोई मैसेज भेजना है तो इसके पास एक तो तरीका है क्लासिकल चैनल वाला, जो कि हम ट्रेडिशनल तरीके से अभी भी भेजते हैं। इसमें क्या है, जो बीच में अगर कोई हैकर है, ठीक है, या फिर कोई एक्सेसर है जो कि आपके मैसेज को एक्सेस करना चाहता है, उसके पास आसान तरीके हैं और वो आपके मैसेजेस को यहाँ पर एक्सेस कर सकता है। लेकिन अगर आप क्वांटम चैनल के थ्रू भेजोगे तो यहाँ पर जो बीच का बंदा है, जो ये रेड वाला है, ये आपके मैसेजेस को एक्सेस नहीं कर सकता। तो आपने उसको क्या भेजा वो उसको यहाँ पर एक्सेस नहीं कर सकता। मैं इसके अंदर और भी जा सकता हूँ कि ये सब प्रोटॉन वगैरह इधर जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं, बट आपको इतना नहीं जानना। बेसिक या जनरल साइंस आपके सिलेबस में लिखा हुआ है, यही काफ़ी है। ठीक, तो यही चीज़ें हम यहाँ पर देखेंगे। इस टेक्नोलॉजी का फ़ायदा क्या होगा? फ़ायदा ये होगा कि ये एक सिक्योर मेथड है कम्युनिकेशन का। तो कम्युनिकेशन के सिक्योर मेथड से यहाँ पर सीधे सीधे पता लगता है कि कोई बीच का बंदा आपके मैसेजेस को यहाँ पर जो है वो हैक नहीं कर सकता या फिर उन पर एक्सेस नहीं कर सकता। तो जो भी अटैकर्स हैं उनसे यहाँ पर सिक्योरिटी रहेगी और किसी भी तरह की कंप्यूटेशनल पावर बीच में आकर के हस्तक्षेप नहीं कर सकती अगर आपने इस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया है। ठीक, तो क्या है ये टेक्नोलॉजी? वैसे तो मैंने आपको सिंपल भाषा में बता दी, बट अगर आप टेक्निकल भाषा भी पढ़ना चाहते हैं तो ये एक सिक्योर मोड ऑफ कम्युनिकेशन है, आपको इतना याद रखना है। और इसके अंदर जो मैसेजेस हैं या फिर जो भी चीज़ आप भेज रहे हैं वो एनक्रिप्ट की जाती है और फिर डिक्रिप्ट कर ली जाती है। जैसे जैसे एलिस ने भेजी यहाँ पर एनक्रिप्ट करके, तो बॉब को यहाँ पर सीधे मिलेगी और वो इसको डिक्रिप्ट करेगा, बीच में किसी के पास कोई एक्सेस इसके लिए नहीं होगी। ठीक है, तो इससे क्या क्या फ़ायदे होंगे भाई? थर्ड पार्टी यहाँ पर एक्सेस नहीं कर सकती आपके मैसेजेस को, टेम्परिंग नहीं कर सकती। क्वांटम फिजिक्स के सिद्धांत पर ये चीज़ें आधारित है। क्रिप्टोग्राफिक कीज़ को एक्सचेंज करने के क्वांटम फिजिक्स के सिद्धांत पर आधारित हैं। और क्या प्रोवाइड करता है? एफिशिएंट एंड गारंटी सिक्योरिटी, आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड की जा रही है, कोई आपकी बीच मैसेज को या फिर जो डाटा आपने भेजा है उसको एक्सेस नहीं कर सकता इन द मिडल. ओके, तो ये जो बंदा है बीच में रेड, ये आपके मैसेज को एक्सेस नहीं कर सकता अगर आप क्वांटम चैनल का यूज़ कर रहे हैं। तो क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन टेक्नोलॉजी, इतना सा आपको इसके अंदर समझना था। आगे चलते हैं। आगे एक चीज़ न्यूज़ में आई, नोवीचोक। नोवीचोक क्या है भाई? ये एक तरीके का केमिकल वेपन है और इसका मीनिंग रशियन में होता है, रशिया रशिया से ये वर्ड आया है और इसका मतलब होता है न्यू कॉमर। ठीक है, और बेसिकली ये एक नर्व एजेंट के रूप में वर्क करता है यहाँ पर। तो आपका जो नर्वस सिस्टम है उसको यहाँ पर ये हर्ट करने का काम करता है। और सोवियत यूनियन में इसको डेवलप किया गया था नाइनटीन सेवेंटीज़ नाइनटीन एटीज़ के अंदर। ठीक है, फोर्थ जनरेशन केमिकल वेपन है और सोवियत यूनियन के अलग अलग प्रोग्राम चलते हैं, उनमें से ही एक प्रोग्राम है फोलिएंट। उस प्रोग्राम के अंदर फोर्थ जनरेशन केमिकल वेपन यहाँ पर ये डेवलप किया गया था। ठीक है, तो ये सब पॉइंट्स आपको पता होने चाहिए। आगे चलते हैं, नेशनल साइंस डे मनाया गया और आपको पता हो तो 28 फरवरी को ये बनाया जाता है हर साल। और 1987 से लगातार ये यहाँ पर मनाया जा रहा है। सी वी रमन के जो है उन्होंने जो वर्क किए उसके लिए ये मनाया जाता है। बेसिकली ये हर साल पढ़ते हैं तो आपको याद होना चाहिए। बस इसकी थीम बदलती है। थीम है future of science technology and innovation, impact on education skills and work. तो ये थीम आपको पता होनी चाहिए, किसी एग्जाम में पूछ सकते हैं। ओके, तो इस स्लाइड से इतना ही, क्योंकि ये बहुत ही ईजी स्लाइड थी। दूसरा, भाई कर्नाटक यहाँ पर सामने आया और उन्होंने अपनी इंजीनियरिंग रिसर्च पॉलिसी लॉन्च की है। नाम से पता चलता है क्या काम किया जाएगा, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए ये पॉलिसी है। तो कर्नाटका ने ऐसी एक पॉलिसी लॉन्च की है और यहाँ पर अगर आप देखें तो पॉलिसी का एम क्या होगा कि स्टेट को ऐसा बनाना है, स्टेट को इस तरीके से तैयार करना है, राज्य को ऐसा बनाना है कि जो फ्यूचर की अपॉर्चुनिटीज़ हैं इंजीनियरिंग सेक्टर में, उन अपॉर्चुनिटीज़ को यहाँ पर ये हार्नेस कर सके, उनका लाभ उठा सके। तो इंजीनियरिंग क्षेत्र में रिसर्च होगा, इससे देश में जो कर्नाटक है उसका शेयर बढ़ेगा। शेयर बढ़ने का मतलब है कि वो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग रिसर्च के क्षेत्र में कितना कंट्रीब्यूट कर रहा है वो बढ़ाएगा। और इसको बढ़ाने के लिए यहाँ पर 45% तक बढ़ाना यहाँ पर इनका लक्ष्य है कि जित कंट्री में जितनी भी रिसर्च हो रही है कर्नाटक उसमें 45% हिस्सा करे। ठीक है, तो इसके लिए कई एरियाज आइडेंटिफाई किए गए हैं, जैसे स्पेस एंड डिफेंस के क्षेत्र में करेंगे, ऑटोमोबाइल्स के क्षेत्र में करेंगे, auto components and electric vehicle के क्षेत्र में करेंगे, बायोटेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, pharma, medical devices, semiconductor, telecom, ठीक है, सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट, इन सब के क्षेत्र में यहाँ पर काम किया जाएगा। ठीक, और इसका जो लक्ष्य है इसके लिए हम इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स जो हैं उनका भी यहाँ पर इंतज़ाम करेंगे। मतलब अगर हमने कुछ डेवलप किया, हमने कुछ रिसर्च की है, तो उनके लिए जो बेसिकली डेवलप करेंगे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का पूरा ध्यान यहाँ पर रखा जाएगा। ठीक है, तो ये न्यूज़ भी आपके काम की हो जाती है। कर्नाटक ने लॉन्च की इंजीनियरिंग रिसर्च पॉलिसी, इतना ही जानना काफ़ी था। एक आता है साइंस एंड इंजीनियरिंग बोर्ड, जिसको कहते हैं एस ई आर बी, और यहाँ पर इन्होंने एक पोर्टल बनाया है। पोर्टल का नाम है project information system and management, in short PRISM. तो यहाँ पर इन्होंने प्रिज्म पोर्टल यहाँ पर लॉन्च किया है, project information system and management S E R B के द्वारा यहाँ पर लॉन्च किया गया। क्या करेगा ये पोर्टल? इस पोर्टल पर एस ई आर बी के द्वारा जितनी भी रिसर्च की गई उसकी रियल टाइम इंफॉर्मेशन अवेलेबल होगी। ठीक है, तो बहुत ही सिंपल न्यूज़ है, कोई भी इसमें घबराने वाली बात नहीं है। एक पोर्टल बना दिया है, एस ई आर बी जितनी न्यूज़ रिसर्च यहाँ पर करता रहेगा वो रिसर्च का सारा डाटा यहाँ पर अपलोड कर लिया जाएगा, ताकि जो नए बंदे हैं जिनको इन सब रिसर्च के ऊपर एक्सेस नहीं होती वो भी एक्सेस कर पाएँ, और अगर वो इनोवेशन या फिर कुछ नया सोच रहे हैं तो वो उसमें एक्सेस कर पाएँ। ठीक है, तो ये सर्व का प्रोजेक्ट है, फुल फॉर्म मैंने आपको पहले ही बता दी।
और बेसिकली 2011 के बाद जितने भी प्रोजेक्ट या जितनी भी रिसर्च एस ने की हैं वो सारी रिसर्च इस ई प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल होगी। तो याद रखिए किस चीज़ के लिए है सर्व का ये प्लेटफॉर्म, तो याद होना चाहिए आपको, गड़बड़ मत कर देना कि ये साइंटिफिक जर्नल्स को पब्लिश करने के लिए नहीं भाई, जो यहाँ पर ये बेसिकली रिसर्च करेंगे वो सारी रिसर्च यहाँ पर अपलोड की जाएगी, ठीक है। क्या क्या डिटेल्स हैं, स्टेटस क्या है, फंडिंग डिटेल क्या क्या है, रिसर्च समरी क्या है, प्रोजेक्ट आउटपुट क्या है, ये सब पब्लिश किया जाएगा, ठीक है, याद रखना। आगे चलते हैं भाई, एक रूल्स यहाँ पर लाए गए थे फरवरी में और रूल्स का नाम था information technology inter intermediary guidelines and digital media ethics rules 2021। जितने भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हैं उन सबको रेगुलेशन करना है, आ, मतलब जो कंटेंट वो लोग ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर डालते हैं अब वो कंटेंट ऐसे ही नहीं डल जाएगा, कुछ रूल्स बनाए गए हैं, उन रूल्स को फॉलो करना पड़ेगा। ये रूल्स फरवरी में आए थे। इसके ऊपर एक अगर किसी बंदे को कोई दिक्कत है तो वो कहाँ जाए, तो उसके लिए थ्री टायर का ग्रीवेंस रिड्रेसल मैकेनिज्म डेवलप किया गया मार्च में, ठीक है। तो ये क्या है, इसके अंदर एक ग्रीवेंस सेल बनाई जाएगी, सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी बनाई जाएगी ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स के लिए, और एक इंटर मिनिस्टीरियल पैनल बनाया जाएगा, तो जिसको जो दिक्कत है उस लेवल पर जा करके अपने ग्रीवेंस का रिड्रेसल कर सकता है। एक शॉर्ट न्यूज़ थी और मैंने यहाँ पर आपको कवर करा दी। आगे देखें तो एक होती है इनफिल्ट्रेशन गैलरी टेक्निक, ठीक। तो ये नाम से ही स्पष्ट हो जाना चाहिए। इन्फिल्ट्रेशन का मतलब अगर आप समझते हैं तो जैसे बारिश की बूंदें पड़ती हैं, ठीक, अभी जैसे बारिश की बूंदें पड़ी तो पानी जो है वो सोइल के थ्रू ग्राउंड वाटर में चला जाता है, उसको कहते हैं इन्फिल्ट्रेशन। तो जल जीवन मिशन यहाँ पर चला हुआ है और जल जीवन मिशन के अंदर 2024 तक पाइप ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड कराना है। तो ये एक टेक्निक है। तो इस टेक्निक के ज़रिए लद्दाख के अंदर वाटर वाटर सप्लाई प्रोवाइड की जाएगी। लद्दाख आपको पता हो तो थोड़ी ऊंचाई पर स्थित है और वहाँ पर बेसिकली पानी जो है वो जम जाता है, ठीक है, वाटर पाइप्स के अंदर। तो वहाँ पर अलग तरह की टेक्निक्स का यूज़ करके वाटर सप्लाई को बढ़ाना पड़ेगा, तो उसके लिए इन्फिल्ट्रेशन गैलरी टेक्निक यहाँ पर काम में आएगी, ठीक है। इस टेक्निक के ज़रिए करते क्या हैं, देखिए, it is a method of water treatment. Water treatment का ये एक मेथड है, ठीक है, मतलब जो पानी है वो फिल्टर होकर के आएगा, ठीक है। इनफिल्ट्रेशन, जो बारिश पड़ती है तो जो धरती के थ्रू पानी ग्राउंड वाटर में जाता है वो भी फिल्टर्ड वाटर होता है, ठीक है। तो सॉइल फिल्ट्रेशन के थ्रू ये यहाँ पर काम होगा। पाइप कनेक्ट कर दिया जाएगा to the bottom of reservoir और और the river and water is clean and transport to the supply site, ठीक है। तो ये पाइप नीचे कनेक्ट कर दिया जाएगा जहाँ से भी आप पानी लेते हैं, और वहाँ से जब ये पानी ऊपर आएगा तो ये चीज़ बेसिकली बिल्कुल क्लीन होकर के आएगी और वाटर बिल्कुल भी जो है वो गंदा नहीं होगा। ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड कराना है जल जीवन मिशन के अंदर, और वही काम यहाँ पर है। Water is keep hot in overhead tanks. Water को गर्म भी रखा जा सकता है within the help of solar energy. तो यहाँ पर भी सोलर एनर्जी का यूज़ किया जाएगा। तो बेसिकली आपको समझनी है इन्फिल्ट्रेशन गैलरी टेक्निक, ये एक मेथड है वाटर ट्रीटमेंट करने का सॉइल फिल्ट्रेशन के थ्रू, ठीक है। और इसके अंदर एक पाइप कनेक्ट कर दिया जाता है बॉटम से और पानी बिल्कुल साफ होकर के आपकी सप्लाई साइड पर आता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। आगे चलें तो स्पेस हरिकेन्स डिटेक्ट किए गए नॉर्थ पोल के ऊपर। तो अगर आप देखें तो आपने सिंपल हरिकेन्स वगैरह पढ़े होंगे, इस तरह के जो ये चीज़ें होती हैं ये सब हरिकेन होते हैं। तो ये तो पृथ्वी पर हो गए, लेकिन स्पेस में भी ये चीज़ें देखने के लिए मिल रही हैं। इमेज देखिए पहले आप, ठीक। तो ये है यहाँ पर हरिकेन, ठीक है। अगर आप अगर आप बेसिकली स्पेस से देख रहे हैं तो इनकी दिशा आपको दिखेगी क्लॉकवाइज, और अगर आप धरती से देख रहे हैं तो इनकी दिशा आपको एंटी क्लॉकवाइज घूमती हुई दिखेगी। ओके, तो ये इसकी और थोड़ी सी साइंटिफिक इमेज है, पहले हम यहाँ पर देखते हैं। देखिए इनकी रेंज होती है सौ से लेकर के आठ सौ किलोमीटर तक। कैसे? मतलब ये जो इनका डायामीटर है, तो ये ये, ये जो इनकी बेसिकली रेडियस है, ठीक है, तो रेडियस यहाँ पर इनकी सौ से आठ सौ किलोमीटर तक हो सकती है, ठीक है। तो बहुत ही बड़े होते हैं और बेसिकली कंसिस्ट करते हैं प्लाज्मा को और in multiple spiral arms. Spiral arms का मतलब क्या है? स्पाइरल आर्म्स का मतलब ये है कि जो अगर आप यहाँ पर देखें, एक आर्म ये रही, दूसरी आर्म ये रही, तीसरी ये रही, चौथी ये रही, ठीक है। तो इस तरह की स्पाइरल आर्म्स यहाँ पर यूज़ की जाती हैं और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये बेसिकली मूव करते हैं। ये बिल्कुल वैसे ही होते हैं जैसे पृथ्वी पर हरिकेन होते हैं, ऐसे ही हरिकेन्स जो है वो बेसिकली स्पेस में देखने के लिए मिलते हैं। एक स्पेस हरिकेन होता क्या है, तो मास होता है प्लाज्मा का। तो ये जितना भी आप यहाँ पर देख रहे हैं बेसिकली प्लाज्मा है और ऑरोरा लाइट्स के थ्रू यहाँ पर ये कन्वर्ट हुआ है, ठीक है। तो ये प्लाज्मा का मास है और जो ये घूम रहा है और इलेक्ट्रॉन्स को आयनोस्फीयर में बेसिकली ये बारिश करता है। तो जब ये स्पाइरल करता है तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर निकलते हैं और स्पेस में चले जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, जिससे कि एक बड़ा साइक्लोन शेप्ड ऑरोरा यहाँ पर हरिकेन के नीचे बन जाता है। तो हरी ये जो इस तरीके की लाइट्स होती हैं जो कि आकाश में आपको चमकती हैं, बेसिकली ग्रीन कलर की होती हैं और इनको ऑरोरा कहते हैं। ये नॉर्थ पोल पर भी होती है, साउथ पोल पर भी होती है, due to magnetic field of the sun and earth. Okay, तो ये चीज़ें भी आपको यहाँ पर समझ में आनी चाहिए। तो space hurricanes must be created by unusual large and rapid transfer of solar wind energy and charged particle into the upper atmospheric. तो ये उसी तरीके से जैसे एक ऑरोरा का निर्माण होता है उसी तरीके से ये इसका भी निर्माण होता है। बेसिकली बस ये घूमना शुरू कर देते हैं और प्लाज्मा का मास होता है एंड इलेक्ट्रॉन्स को स्पेस में यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं आयनोस्फीयर के अंदर, ठीक है। तो ये जनरल न्यूज़ थी और बेसिकली आपसे पूछा जा सकता है स्पेस हरिकेन के बारे में, ठीक है। इमेजेस भी यहाँ पर क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं।
इंडियन ओशन के अंदर मैपिंग की जाएगी जीनोम की। तो इंडियन ओशन के अंदर जितने भी जीव यहाँ पर मौजूद हैं उन सब की मैपिंग की जाएगी। जीनोम मैपिंग का मतलब आप समझते होंगे उनके जेनेटिक डाटा को इकट्ठा करना, ताकि हमें आने वाली स्पीसीज़ों के बारे में और जो भी स्पीसीज़ यहाँ पर लुप्त हो चुकी हैं उनके बारे में पता चल सके। ठीक है, तो ऐसा फर्स्ट प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया इंडियन ओशन के अंदर, यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया। Council of scientific and industrial research, national institute of oceanography ने इसको लॉन्च किया। ठीक है, तो ये जीनोम एंड प्रोटियोम मैपिंग करेंगे, यानी कि माइक्रो न्यूट्रिएंट तक की मैपिंग की जाएगी। जो जीव हैं उनकी तो की जाएगी, लेकिन माइक्रो न्यूट्रिएंट की भी यहाँ पर मैपिंग की जाएगी, जैसे कि जो कि सिंगल सेल ऑर्गेनिजम्स के अंदर माइक्रो न्यूट्रिएंट होते हैं। ठीक है, तो इन सब की यहाँ पर जीनोम मैपिंग की जाएगी। एम क्या है? Aim is to sample water, sediment, plankton and various organisms in the research of genome and micronutrient. तो इन सब का भी यहाँ पर सैंपल लिया जाएगा कि वहाँ का जो वाटर है वो कैसा है, सेडिमेंट्स उनका क्या सिस्टम है। ठीक है, ये सब चीज़ें यहाँ पर की जाएंगी। मिशन का ऑब्जेक्टिव क्या है? मिशन का ऑब्जेक्टिव है to identify and characterize genes and proteins in ocean to understand cellular level operation of organisms in the ocean. Ocean के अंदर कितने तरह के कोशिकीय जीव रहते हैं उन सब की बेसिकली स्ट्रक्चर को, उनके जीन्स को समझना, ये इसका मकसद है। ठीक है, इससे क्या पता चलेगा? इससे पता चलेगा कि ऑर्गेनिजम्स के अंदर जेनेटिक डाइवर्सिटी कितनी है। जेनेटिक डाइवर्सिटी अगर नहीं होती है तो धीरे-धीरे प्राणी लुप्त हो जाते हैं। तो यहाँ पर हमको ये चीज़ें पता लगेंगी। साथ ही माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और मेटल्स के ट्रेसेस भी देखने के लिए मिलेंगे। दो टेक्निक्स का यूज़ किया जाएगा, next generation sequencing and Sanger sequencing technique. तो इनके बारे में ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है, बट ये टेक्निक्स यूज़ की जाएंगी। और अगर आप देखें तो अभी अभी बेसिकली अब तक हमारे पास जो हैं वो बहुत ही कम स्पीसीज़ के बारे में यहाँ पर है, उनका बहुत ही कम जेनेटिक डाटा हमारे पास है। कुछ डीप सी एनिमल्स हैं, कुछ डीप सी स्पीसीज़ हैं और पोलार ओशंस के अंदर भी कुछ ही स्पीसीज़ हैं जो कि आइडेंटिफाई की गई हैं। तो ये हमारे रिकॉर्ड को और ज़्यादा मजबूत करेगा और इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प यहाँ पर मिलने वाली है। ओके, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं कि और क्या क्या न्यूज़ यहाँ पर आई। तो एक न्यूज़ यहाँ पर है फ्रंटियर टेक्नोलॉजीज़ के बारे में। फ्रंटियर टेक्नोलॉजीज़ क्या होती हैं? देखिए इनके यूजेस तो होते हैं लेकिन साथ ही इनके नुकसान बहुत ज़्यादा होते हैं। Frontier technologies are identified as potentially disruptive technologies. तो इनके जो अगर ये गलत तरीके से यूज़ की गई तो बहुत ही ज़्यादा हानिकारक हो सकती हैं। That can address large scale challenges and opportunities, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, अगर इसका मिसयूज़ हुआ तो आप सोच नहीं सकते कि क्या होगा। Internet of things, big data, blockchain, five G, three D printing, robotics, drone, gene editing, nano technology, solar photovoltaic, ये सब टेक्नोलॉजीज़ ऐसी हैं जो फ्रंटियर टेक्नोलॉजीज़ हैं जिनका अगर गलत तरीके से यूज़ किया गया तो अंजाम बहुत ही बुरे होंगे। पोटेंशियली डिसरप्टिव टेक्नोलॉजीज इनको कहा जाता है। अब ये न्यूज़ में क्यों आई? क्योंकि न्यूज़ में इसलिए आई जो आपका U N C T A D है उसने एक रिपोर्ट लॉन्च की, टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन रिपोर्ट 2021। इसके अंदर इन्होंने बताया कि the report examine the likelihood of frontier technologies widening existing inequalities and creating new ones. तो किस तरीके से फ्रंटियर टेक्नोलॉजी इनइक्वलिटीज़ को बढ़ावा दे रही हैं सोसाइटी के अंदर, ठीक है, और नई इनइक्वलिटीज़ क्रिएट कर रही हैं, जैसे टेक इनइक्वलिटी, जेंडर इनइक्वलिटी तो होता ही है, टेक इनइक्वलिटी मतलब कुछ लोगों के पास बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजी है लेकिन कुछ के पास बिल्कुल भी टेक्नोलॉजी नहीं है। ये सब डिस्कस किया गया इस रिपोर्ट के अंदर। उन्होंने बताया कि किस तरीके से जो एग्जिस्टिंग इनइक्वलिटीज़ हैं वो बढ़ रही हैं, ठीक है। तो इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया कि नेशनल और इंटरनेशनल पॉलिसीज़ किस तरीके से वर्क कर रही हैं इन टेक्नोलॉजीज़ के लिए या खिलाफ, कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स क्या-क्या लिए जा रहे हैं, कौन सी कंट्रीज़ क्या कर रही हैं, that are needed to create a more equal world of opportunities for all, ठीक है। तो किसी कंट्रीज़ के पास तो बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजीज़ हैं, किसी कंट्री के पास टेक्नोलॉजीज़ नहीं हैं, तो इन सबको हमें यहाँ पर जो इनइक्वलिटीज़ हैं उनको कम करना है, किसी को भी पीछे नहीं छोड़ना है, ठीक। तो कुछ फाइंडिंग की गई, रैंकिंग दो तरीके से दी। इंडिया की एक्चुअल रैंकिंग 83 है और अगर हम पर कैपिटा इनकम के हिसाब से देखें तो 108 रैंकिंग है, ये याद नहीं रखना आपको, 43 रैंकिंग इसकी है, ये याद रखना है। इंडिया का परफॉर्मेंस अच्छा है रिसर्च एंड डेवलपमेंट के क्षेत्र में, ठीक है, तो इस पॉइंट को भी याद रखना है आपको। और इन्होंने कहा कि यूनाइटेड स्टेट्स है, स्विट्ज़रलैंड है या यूके हैं, ये ये सब बेस्ट प्रिपेयर्ड है फ्रंटियर टेक्नोलॉजी। अगर फ्रंटियर टेक्नोलॉजी के कारण कोई भी डिसरप्टिव यहाँ पर चीज़ें होती हैं, कुछ भी गलत होता है, तो यूएस, स्विट्ज़रलैंड और यूनाइटेड किंगडम इससे सेफ रह सकते हैं क्योंकि उन्होंने इसके लिए अच्छी प्रिपरेशन की हुई है, ठीक है। तो ये सब पॉइंट्स हैं आपके काम में आ सकते हैं। भाई एक होती है क्यू एस यूनिवर्सिटी रैंकिंग और इसकी रैंकिंग ये लॉन्च की गई 2021 के लिए। बेसिकली यूनिवर्सिटीज़ को रैंक करते हैं कि किस यूनिवर्सिटी का कोर्स कितना बढ़िया है, कौन सा कोर्स यहाँ पर बेसिकली टॉप पर है, ठीक। तो ये रैंकिंग इन्होंने दो सब्जेक्ट की बेस पर दी और इंडिया के चार इंस्टीट्यूट इसके अंदर यहाँ पर रैंक कर पाए। इंडिया के चार इंस्टीट्यूट यहाँ पर रैंक किए गए और दो सब्जेक्ट के अंदर दी, इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के अंदर एंड नेचुरल साइंसेस के अंदर। तो दो सब्जेक्टों में इंडिया के चार इंस्टीट्यूट टॉप सौ में रहे हैं। कौन कौन से भाई? एक है आईआईटी बॉम्बे, एक है आईआईटी दिल्ली, एक है आईआईटी मद्रास और नेचुरल साइंसेस के क्षेत्र में आईआईएस बेंगलोर यहाँ पर आपका टॉप करता है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें तो आपको पता होनी चाहिए। साथ ही जेएनयू का anthropology course and OP Jindal global university का लॉ प्रोग्राम, ये दोनों टॉप पर रहे, ठीक है। तो इन दोनों को भी यहाँ पर two new entrants in the list, तो टॉप सौ में इन्होंने भी यहाँ पर जगह बनाई है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि यहाँ पर आपसे पूछी जा सकती हैं, ठीक। तो और ऐसी भी हैं जैसे कि कुछ इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस यहाँ पर डिक्लेयर किए गए थे अभी पिछले ही कुछ सालों में, कुछ इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस यहाँ पर डिक्लेयर किए गए हैं, बट उनकी जगह यहाँ पर नहीं बन पाई है टॉप सौ में। तो इसका मतलब ये है कि या तो वो ग्लोबल लेवल पर अच्छा नहीं कर रहे या फिर वो इंडिया के लेवल पर अच्छा नहीं कर रहे हैं, या फिर सिर्फ इंडिया के लेवल पर ही अच्छा कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ पर देख करके चलनी है। और ये इस रैंकिंग में इतनी काफ़ी है क्योंकि काफ़ी समय से पूछी भी नहीं गई है और हर साल रिलीज़ होती है, बट आपको पढ़ना तो पड़ेगा, ठीक है। तो ये याद रखिए, आईआईटी बॉम्बे, दिल्ली, मद्रास ये तीन टॉप रहे और आईआईएस बेंगलोर भी यहाँ पर टॉप पर रहा। आगे चलते हैं, अगली न्यूज़ है भाई डीआरडीओ ने यहाँ पर एक बेसिकली मुकाम हासिल किया है। उन्होंने सक्सेसफुली कंडक्ट कर लिया है test of the solid fuel ducted ramjet technology का। तो बेसिकली रैमजेट के अंदर इन्होंने सॉलिड फ्यूल के जरिए टेक्नोलॉजी डेवलप की है। रैमजेट क्या होता है, देखिए तीन तरह के होते हैं, एक टर्बोजेट, एक रैमजेट और एक स्क्रैमजेट। टर्बोजेट में यहाँ पर बेसिकली टर्बाइंस लगी होती हैं, ठीक है, जो कि एयर प्रेशर को बेसिकली मजबूत करती हैं और जो भी एयर यहाँ से निकलती है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ यहाँ पर होती है, ठीक। दूसरा यहाँ पर राम रैमजेट आ जाता है और तीसरा स्क्रैमजेट आ जाता है। स्क्रैमजेट के अंदर प्रेशर काफ़ी ज़्यादा होता है तो तापमान काफ़ी ज़्यादा बढ़ता है, इतनी ही स्पीड से यहाँ पर चीज़ें बाहर निकलती हैं। रैमजेट में ऐसा नहीं होता, एयर तो अंदर जाती है, ठीक है, बट कंप्रेशन इतना ज़्यादा यहाँ पर नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखें तो बहुत ही ज़्यादा चौड़ा ये चीज़ बनाई गई है और यहाँ से डबल तरीके से कंप्रेशन भी यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक। तो ये रैमजेट टेक्निक है और नीचे स्क्रैमजेट टेक्निक है। तो बेसिकली क्या किया गया है कि रैमजेट टेक्निक के अंदर बेसिकली अब तक लिक्विड और गैसियस फ्यूल यूज़ किया जाता था, लेकिन अब सॉलिड प्रोपेलेंट यहाँ पर यूज़ किया जाएगा। तो ये यहाँ पर हासिल किया है और लॉन्ग रेंज की एयर टू एयर मिसाइल बनाने में यहाँ पर हमारी काफ़ी ज़्यादा मदद होगी अगर ये टेक्नोलॉजी सक्सेसफुल हो गई और हो चुकी है। तो ये technology S F D R technology is a missile propulsion system. तो प्रोपल्सन यहाँ पर आपका जो ईंधन हो गया उसको कहा जाता है। Based on the concept of ramjet engine principle, the system use utilize a solid fuel air breathing ramjet engine. और ये बेसिकली हवा से ही ऑक्सीजन ले लेगा। Unlike solid propellant rocket, the ramjet takes up oxygen from the atmosphere during the flight, thus it is light in weight and carry more fuel, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। डीआरडीओ ने इसका डेवलपमेंट शुरू किया था 2017 में और 2018-19 में भी इन्होंने यहाँ पर इसके लिए टेस्ट किए और अब जाकर के इनको यहाँ पर सफलता हासिल हुई है, ठीक। तो ये चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। पहले रैमजेट ऑक्सीजन को लेता था, लेकिन अब यहाँ पर ये सॉलिड प्रोपेलेंट को भी यूज़ करेगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं।
एक यहाँ पर फेलोशिप दी जाती है इंडिया साइंस रिसर्च फेलोशिप, और उसके लिए यहाँ पर 40 स्कॉलर्स को छः कंट्री के, तो अपने पड़ोसी देश हैं जैसे अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव, म्यांमार, नेपाल, श्रीलंका, थाईलैंड, इन सब इन सब कंट्रीज़ में जो भी छात्र इंडिया के अंदर पढ़ना चाहते हैं उन सबको स्कॉलरशिप प्रोवाइड की जाती है अगर वो साइंस के क्षेत्र में कुछ रिसर्च में इंडिया में योगदान देते हैं तो। ठीक है, तो इस समय छः कंट्रीज़ के 40 स्कॉलर्स को यहाँ पर ये फेलोशिप दी जाएगी। This fellowship is a platform to establish research cooperation in the neighbouring countries of India. तो इससे क्या होता है, एक दूसरी कंट्रीज के बीच में जो इंटरनेशनल कोऑपरेशन है in the field of science and technology, उसको यहाँ पर बढ़ावा मिलता है। ठीक है, तो international science and technology cooperation को बढ़ावा देने के लिए ये काम किए गए हैं। और नाइबरिंग कंट्रीज़, इन इन नाइबरिंग कंट्रीज़ के बेसिकली स्कॉलर्स को ये स्कॉलरशिप दी जाती है और इसमें से छः को चुना गया है और उसके भी चालीस स्कॉलर्स को ये स्कॉलरशिप दी जाएगी। ठीक, ISRF program has been provided an opportunity to the young researchers from neighboring countries to get access to the state of art facilities available in the Indian Institute and University. तो पड़ोसी देश के ऐसे स्कॉलर्स को जो कि कुछ करना चाहते हैं in the field of science and technology, वो यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं इस इसको फेलोशिप को और एक्सेस कर सकते हैं जो भी फैसिलिटीज़ इंडियन इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटीज़ के अंदर अवेलेबल हैं। ठीक, तो ये जो फेलोशिप है ये शुरू की गई थी department of science and technology के द्वारा 2015 में। ठीक, तो इतने पॉइंट आपको यहाँ पर पता होने चाहिए। आगे चलें, एक वायरस है यूरोप में आउटब्रेक देखने को मिला, इक्विन हर्पस वायरस। तो इक्विन का मतलब सीधे इक्विन का मतलब सीधे सीधे पता हो जाना चाहिए, ये हॉर्स से रिलेटेड होता है और बेसिकली जो घोड़े हैं उनके बीच में ये वायरस यहाँ पर देखने के लिए मिलता है और अभी यूरोप में फैला है। साथ ही दूसरी कंट्रीज़ हैं जैसे Spain, Belgium, France, Germany, Italy, Sweden, तो इन सब कंट्रीज़ में भी ये फैला मिला है। तो इक्विन हर्पस हर्पस वायरस जो है ये डीएनए वायरस है, याद रखना ये आरएनए वायरस नहीं है। और दुनिया भर की जो घोड़ों की पॉपुलेशन है, हॉर्स पॉपुलेशन है, उनके अंदर ये वायरस देखने को मिलता है। ठीक, तो अब आपको इतना ही जानना काफ़ी था कि बेसिकली कहाँ पर फैला, यूरोप में फैला और डीएनए वायरस है और हॉर्स पॉपुलेशन के अंदर फैलता है, ये याद मत रखिएगा। ठीक है, और भी इसके वेरिएंट होते हैं जैसे जैसे इक्विन हर्पस वायरस वन टू थ्री फोर फाइव। ठीक है, ये सब नहीं पढ़ना। आगे देखें तो यहाँ पर बनाए गए प्रिंटिंग न्यूरॉन्स, ये क्या होते हैं भाई? यूएस के साइंटिस्ट ने ये चीज़ डेवलप की है और इन्होंने एक नया बायोमटेरियल बनाया है। तो क्या है प्रिंटिंग न्यूरॉन्स? बायोमटेरियल है और ये क्या करेगा, जो आप दिमाग में सोचेंगे उसको in the form of three D ये यहाँ पर क्रिएट कर देगा। ठीक है, आपने कुछ भी सोचा वही बन करके सामने आ जाएगा। That mimics the brain tissue, तो दिमाग में आपने जो भी कुछ सोचा and can be made by three D printing, वो थ्री डी प्रिंटिंग के थ्रू बना दिया जाएगा। ठीक है, developing this technology further help threat neurodegenerative disease, तो इस तरह की डिजीज़ को भी यहाँ पर सोल्व आउट करने में इस टेक्नोलॉजी की मदद ली जा सकती है by transplanting the Product produced artificial tissue. तो अगर ब्रेन के टिश्यूज़ हैं, ठीक है, तो उनकी थ्री डी प्रिंटिंग यहाँ पर की जा सकती है, ठीक। उन, उनकी जब ये थ्री डी प्रिंटिंग के ज़रिए वो चीज़ यहाँ पर आर्टिफिशियल तरीके से आर्टिफिशियल टिश्यू यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, तो उस टिश्यू को यहाँ पर इम्प्लांट किया जा सकता है, ट्रांसप्लांट किया जा सकता है किसी जो जिसको न्यूरो डीजनरेटिव डिजीज़ यहाँ पर है, ठीक है। तो ये काम यहाँ पर किए जा सकते हैं। आगे चलें तो एक चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिली, आ, सबसे दूर सबसे दूर का क्वेसर यहाँ पर देखने को मिला। नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, वैसे नाम है P one seventy two plus eighteen. तो ये सबसे दूर का क्वेसर है और ये हमें देखने को मिला। क्वेसर्स होते क्या हैं? क्वेसर्स ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होते हैं, बेसिकली बहुत तेज़ी से चमकते हैं, सूरज से भी ट्रिलियन टाइम्स ब्राइटर होते हैं, ठीक है। तो ये दूसरे तारों की रोशनी को धुंधला कर देते हैं, इतने तेज़ होते हैं, ठीक है। तो क्वेसर्स बहुत तेज़ होते हैं और ये दूसरे तारों की जो स्टार्स हैं उनकी लाइट को भी धीमा कर देते हैं, ठीक है। तो ये यहाँ पर डिस्कवर हुआ। इमेज देखें अगर आप, तो ये चीज़ अगर आपको दिख रही है in the middle of galaxy, एक गैलेक्सी के बीच में ये चीज़ें होती हैं और गैलेक्सी के बीचों बीच इस तरह का ये क्वेसर है, ठीक है। और ये बहुत ब्राइट होता है, सूरज की रोशनी से भी ट्रिलियन गुना ब्राइटर ये यहाँ पर होता है, ठीक है। तो इसकी डिस्कवरी हुई और सबसे दूर का यहाँ पर ये हमें देखने के लिए मिला। Quasars are believed to produce high energy from massive black hole in the center of galaxy in which quasars are located, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा एनर्जी यहाँ पर जनरेट करते हैं, ब्राइटर है, एनर्जी जनरेट करेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आपको पता रखना है कि क्वेसर्स होते क्या हैं। तो ल्यूमिनस ऑब्जेक्ट होते हैं और सूरज से भी ज़्यादा, प्लस साथ में जो तारे सेम गैलेक्सी के अंदर हैं उनकी लाइट को भी ये ख़त्म कर देते हैं। इनकी हेल्प से हमें क्या पता लगेगा कि यूनिवर्स की अर्ली स्टेजेस क्या-क्या हैं, ठीक है। तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिलेगी। तो ये क्वेसर्स हैं, आपको पता होना चाहिए थोड़ा सा इसके बारे में। इसरो ने कहा है कि हम नेशनल सिक्योरिटी प्रोजेक्ट्स को हैंडल करेंगे। देखिए दो तरह के प्रोजेक्ट यहाँ पर इसरो ने बताए, एक जो सिक्योरिटी से रिलेटेड प्रोजेक्ट हैं और दूसरे जो कमर्शियल एक्टिविटी से रिलेटेड प्रोजेक्ट हैं। तो इन्होंने कहा जितने भी national security and advance technology से रिलेटेड क्षेत्र है या जितने भी प्रोजेक्ट हैं जैसे चंद्रयान टू या गगनयान मिशन, इन सबको इसरो खुद हैंडल करेगा। और जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं तो उन सबको एक नई एजेंसी बनाई गई थी कुछ समय पहले, उसका नाम है new space India limited. Newly formed branch है इसरो की, जैसे अंतरिक्ष है ऐसे ही ये है, ठीक। तो ये ब्रांच यहाँ पर बेसिकली जो कमर्शियल एक्टिविटीज़ है अब उसको देखेगी। इन्होंने अभी अभी अगर हम देखें तो N S I L new space India limited के जरिए हमने कमर्शियल सैटेलाइट है, ठीक है, कमर्शियल सैटेलाइट को है अगर ये यहाँ पर डील करेगा तो इन्होंने अमेजोनिया सैटेलाइट जो पहली स्लाइड में पढ़ाई उसको यहाँ पर छोड़ा और एन एस I L का पहला कमर्शियल मिशन इन्होंने अपना पूरा किया।
ठीक, तो ये यहाँ पर कमर्शियल आर्म को संभालेगा और इसरो नेशनल सिक्योरिटी से रिलेटेड प्रोजेक्ट को संभालेगा, बाकी वो कमर्शियल एक्टिविटीज़ में नहीं घुसेगा। उसके लिए नई आर्म बनी है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, तो ये यहाँ पर इसको संभालेगी। तो जितने भी अर्थ ऑब्जर्वेशन के सैटेलाइट हैं, कम्युनिकेशन सैटेलाइट हैं, वो भी एन एस I L ही यहाँ पर लॉन्च करेगी। ठीक है, तो इसी के अंदर ये इंक्लूड किए गए हैं। आगे देखें तो air independent propulsion for diesel electrical submarine यहाँ पर बनाया गया है। तो डीआरडीओ ने इस टेक्नोलॉजी को डेवलप किया गया। टेक्नोलॉजी का नाम है air independent propulsion system crucial for diesel electric submarine. ये क्या है भाई, सबमरीन दो तरह की होती है, एक होती है कन्वेंशनल, एक होती है न्यूक्लियर। ठीक, तो जो कन्वेंशनल सबमरीन होती हैं उनमें डीजल इलेक्ट्रिक इंजन का यूज़ किया जाता है, डीजल इलेक्ट्रिक इंजन का यूज़ किया जाता है और उनको रोज़ रोज़ सरफेस के ऊपर आना पड़ता है ऑक्सीजन को लेने के लिए, फ्यूल कंबशन के लिए। फ्यूल कंबशन के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है और ऑक्सीजन यहाँ पर वो वातावरण से मिलेगी तो उन्हें पानी के ऊपर आना पड़ता है, जिससे कि उनकी जो स्ट्रेटजिक पोजीशन है उसको यहाँ पर क्षति हो सकती है, हो सकता है वो डिटेक्ट हो जाए। ठीक है, तो बेसिकली ये दिक्कत यहाँ पर है कन्वेंशनल सबमरीन के साथ। बट अगर ऑक्सीजन लेने की ज़रूरत ही ना पड़े तो, तो यहाँ पर ये चीज़ सही है। यही काम किया है डीआरडीओ ने, इन्होंने इसके अंदर फिट कर दिया है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम। मतलब अब एयर पे डिपेंडेंट रहने की ज़रूरत नहीं है, अब आप एयर से स्वतंत्र हैं। अब आपको ऑक्सीजन लेने के लिए हफ्ते में सिर्फ एक बार पानी की सतह पर आना पड़ेगा, रोज़ रोज़ आपको आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो ये सब हेल्प करेगा और इंडिजीनियसली डेवलप है, सबसे बड़ी बात तो ये है। और basically naval material research laboratory का ये की मिशन है और इसके अंदर अगर हम देखें तो टेक्नोलॉजी जो है लगाई जाएगी आईएनएस कलवरी और स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन जितनी भी हैं 2023 से उनमें लगनी शुरू हो जाएगी ये टेक्निक। ठीक है, तो डीआरडीओ ने इस टेक्नोलॉजी को लॉन्च किया और इंडियन ओशन रीजन के अंदर ही काफ़ी ज़्यादा हमारी हेल्पफुल करेगा क्योंकि सबमरीन का डिटेक्ट होना अच्छा नहीं है। आगे चलते हैं तो इंटरनेशनल लूनार रिसर्च स्टेशन तैयार किया गया, रशिया और चाइना दोनों ने साथ में कोऑपरेशन करके इंटरनेशनल लूनार रिसर्च स्टेशन यहाँ पर लॉन्च किया और मून की सरफेस पर लॉन्च करेंगे। लूनार से मतलब समझ जाना चाहिए था आपको। ठीक है, और एक नई एरा की शुरुआत है स्पेस कोऑपरेशन के अंदर। रशिया और चाइना दो, दोनों पहले से ही एलाई रहे हैं और इंटरनेशनल स्पेस कोऑपरेशन में भी अब इन्होंने यहाँ पर बेसिकली कदम बढ़ाया है। तो ये जो आपका इंटरनेशनल लूनर रिसर्च स्टेशन है ये कॉम्प्रिहेंसिव साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट बेस है, capability of long term autonomous operations का। ये दोनों क्या करेंगे भाई, ये दोनों यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे, वही सब काम है, principle of consultation, joint construction, shared benefit. ठीक है, तो इनसे दोनों को यहाँ पर हेल्प देखने के लिए मिलेगी और दोनों रिसर्च कर सकते हैं फॉर द देखिए मून की रिसर्च तो होगी, साथ ही जो एक्सटेंडेड यहाँ पर ग्रह हैं उनकी भी यहाँ पर रिसर्च की जा सकती है वहाँ पर अपना स्टेशन तैयार करने के बाद। तो ये इन दोनों का यहाँ पर साथ में मकसद है।
फुगाकू ये क्या है? तो फुगाकू दुनिया का सबसे पावरफुल सुपर कंप्यूटर है, जापान के द्वारा लॉन्च किया गया है। याद रखना सुपर कंप्यूटर की स्पीड को पेटाफ्लॉप के अंदर नापते हैं, तो इस चीज़ को भी आपको याद रखना है कि performance of super computer is commonly measured in flops और पेटाफ्लॉप्स। तो दुनिया का सबसे तेज़ सुपर कंप्यूटर यहाँ पर बनाया गया है। इससे पहले चाइना का सनवे थाउलाइट ये था, अब इसको सरपास कर दिया है और अब जापान का फुगाकू जो यहाँ पर कंप्यूटर है वो सबसे पावरफुल सुपर कंप्यूटर है और इसकी स्पीड पेटाफ्लॉप में नापी जाती है। एक सुपर कंप्यूटर वो होता है जो कि हाई लेवल परफॉर्मेंस कर सकता है जो आपके जनरल कंप्यूटर होते हैं उनकी तुलना में। तो जनरल कंप्यूटर तो सिंपल हो गए, बट उनसे ज़्यादा परफॉर्मेंस ये कंप्यूटर यहाँ पर दिखा सकता है। ठीक, तो ये जो वर्क है उनको ज़्यादा क्विकली कर सकता है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से कर सकता है, जो प्रॉब्लम्स हैं उनको तेज़ी से सोल्व कर सकता है और एक समय में कई सारे काम भी कर सकता है। इसको कहते हैं पैरेलल प्रोसेसिंग, कई सारे काम एक साथ किए जाए तो। ठीक है, तो नाम याद रखना फुगाकू क्या है। दूसरा, Indian space research organisation ISRO और जापान की space organisation JAXA, Japan aerospace exploration agency, इन दोनों ने कोऑपरेशन किया है earth observation, lunar cooperation and satellite navigation के क्षेत्र में। तो ये तीनों पॉइंट याद रखना। बेसिकली एक छोटा सा एमओयू था, ये मैंने यहाँ पर दे दिया आपको। एक एस्ट्रॉइड देखने को मिला, एस्ट्रॉइड का नाम है 2001 FO32। ये ये कहा जा रहा है कि NASA, national aeronautics and space administration ने ये प्रेडिक्ट किया है कि एक एस्ट्रॉइड है जिसका नाम ये है और 2021 में अर्थ के पास से गुजरेगा और सबसे बड़ा एस्ट्रॉइड ये यहाँ पर होगा। ठीक है, 21 मार्च के आसपास ये यहाँ पर बेसिकली गुजरा था। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको जाननी ज़रूरी हैं। It will provide a rare opportunities for the astronomers to get a good look of the rocky relics. जब कोई एस्ट्रॉइड यहाँ से गुजरता है तो उसका प्रक्षेपण आसानी से किया जा सकता है क्योंकि वो पृथ्वी के पास में आ जाता है। ठीक, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। इससे अपॉर्चुनिटीज़ मिली है साइंटिस्ट को, कुछ फ़ायदा देखने को मिलेगा। नाम फैंसी नहीं है तो याद मत रखिएगा। आगे चलें तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक ही चीज़ आपको यहाँ पर देखनी है कि egg cells are the largest cells in the body. तो एग सेल जो भी होते हैं मानव शरीर के अंदर वो सबसे बड़े सेल होते हैं बॉडी के अंदर। एक नई स्टडी है, उन्होंने ये चीज़ें यहाँ पर डिस्कस की। स्टडी के बारे में जानना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है, बस आपको इतना पता होना चाहिए था। उसके बाद एक आती है मार्टियन ब्लूबेरीज। ये क्या होता है? तो देखिए 2004 में क्या हुआ, 2004 में नासा का एक रोवर था अपॉर्चुनिटी रोवर। ठीक है, तो इन इन्होंने यहाँ पर जो मंगल ग्रह है, मार्स है, उसके बेसिकली उसकी सरफेस पर कुछ स्मॉल स्ट्रक्चर्स देखे, स्मॉल स्फीयर देखे लाइक दिस. ठीक है, ये स्ट्रक्चर्स आपको दिख रहे हैं, गोल गोल से स्ट्रक्चर्स हैं पत्थर टाइप के। तो इन्हीं पत्थरों को कहा गया मार्टियन ब्लूबेरीज। ठीक है, ये काई किस चीज़ के बने हुए थे? तो ये बने हुए थे आयरन ऑक्साइड कंपाउंड्स हेमेटाइट के। तो हेमेटाइट के ये जो है वो बने हुए थे। इससे यहाँ पर अंदाज़ा लगाया गया कि जो मंगल है उस पर पानी की मात्रा हो सकती है। तो ये पत्थरों को देख करके लगा कि यहाँ पर पानी की मात्रा हो सकती है। अच्छा, अब क्या हुआ, अब ऐसे ही सिमिलर फॉर्मेशन देखने को मिले हैं गुजरात के अंदर। गुजरात के अंदर जो ये फॉर्मेशन देखने को मिले हैं इनको कहते हैं जुरान फॉर्मेशन। ठीक, यहाँ पर भी हेमेटाइट के सेम मात्रा में कंसंट्रेशन मिले हैं जैसा कि मार्स के अंदर मिले हैं, मंगल के ग्रह पर मिले हैं। ठीक, तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। What is Juran formation? तो this is a basically type of something like Martian blueberries और फाउंड इन गुजरात। और हेमेटाइट की जो कंसंट्रेशन है वो उतनी ही मात्रा में मिली है जितनी कि मार्स पर देखने के लिए मिली थी। ठीक है, तो ऑफशोर बेसिन में यहाँ पर देखने को मिले, कच्छ मेनलैंड बन्नी जो ग्रासलैंड्स हैं उनके आसपास ये देखने को मिले और अपर जुरासिक एज के ये कहे जा रहे हैं कि इतने पुराने हो सकते हैं। ठीक है, तो एक तरीके की जुरान फॉर्मेशन देखने के लिए मिलती है। आगे चलें तो इसरो ने यहाँ पर डेवलप कर लिए हैं R H five sixty sounding rockets. ये क्या होते हैं? ये होते हैं two stage solid propellant rocket. याद रखना सॉलिड यहाँ पर जो ईंधन है वो यूज़ किया जाता है। और बेसिकली अगर हम देखें for probing the upper atmospheric region and space research, तो बेसिक मकसद क्या है, जो अपर एटमॉस्फेयर है और स्पेस है उन दोनों के क्षेत्र में यहाँ पर रिसर्च की जाएगी। ठीक है, तो इससे पहले भी R H two hundred, R H three hundred launch किए गए। अब ये जो नंबर यहाँ पर लिख रहे हैं five sixty, three hundred, two hundred, ये दिखाते हैं कि रॉकेट का डायामीटर कितना है। ठीक है, और बेसिकली अगर हम देखें तो R H five sixty aims to study attitudinal variation in the neutral winds and plasma dynamics from Sriharikota space port. ठीक है, तो श्रीहरिकोटा स्पेस पोर्ट से, श्रीहरिकोटा जो यहाँ पर अंतरिक्ष प्रक्षेपण केंद्र है वहाँ से किस तरह की न्यूट्रल विंड्स और प्लाज्मा डायनामिक्स उनके वेरिएशंस को स्टडी करने के लिए R H five sixty sounding rocket ISRO के द्वारा यहाँ पर जो है वो लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ें डेवलप किया गया, ये सब चीज़ें यहाँ पर आपको पता होनी चाहिए, थोड़ी थोड़ी चीज़ें आपको थोड़ी दिमाग में रहनी चाहिए। ओके, अब चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ और ये है आपका जिलेटिन स्टिक्स है। तो जिलेटिन स्टिक्स चीप एक्सप्लोजिव होते हैं, बेसिकली ये एक्सप्लोजिव मटेरियल है और बेसिकली यूज़ होता है mining and construction related work में। जैसे बिल्डिंग गिरानी है, कोई रेल रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, वहाँ पर माइनिंग वगैरह के अंदर अगर आपको माइन करनी है तो आपको उसको तोड़ना पड़ता है, कोयले को तोड़ने के लिए जिलेटिन स्टिक्स का यूज़ यहाँ पर होता है क्योंकि इतना भी तेज़ एक्सप्लोजिव यहाँ पर नहीं होता। ठीक है, they can not be used without a detonator. इसके साथ एक डेटोनेटर होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। मतलब, मतलब आपने जिलेटिन स्टिक्स को यूज़ तो कर लिया है लेकिन उसको ट्रिगर करने के लिए आपके पास डेटोनेटर होना चाहिए। मैन्युफैक्चरिंग रेगुलेटेड की गई अभी अभी petroleum and explosive safety organisation, उन्होंने कहा कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग अब, अ, हमारे हिसाब से होगी। तो ये जानना ज़रूरी नहीं है कि कैसे होगी, बट आपको जिलेटिन स्टिक्स के बारे में पता होना चाहिए था।
एक प्रोटीन देखने को मिली मच्छरों के अंदर और प्रोटीन है ए ई जी ट्वेल्व, ठीक है। तो ये प्रोटीन यहाँ पर देखने को मिली फ्लेवी वायरस जो कि मच्छरों की एक फैमिली है उसके अंदर ये प्रोटीन देखने को मिलती है। और जीका है जैसे या वेस्ट नाइल है उनके अंदर भी ये जो प्रोटीन है वो देखने के लिए मिलती है। ये प्रोटीन काम क्या करती है, तो जैसे वायरस है तो उस वायरस की सेल को तोड़ देती है और उसके अंदर घुस जाती है, ठीक है। तो ये एक तरीके की अच्छी है, याद रखना। तो इससे क्या होगा, जो कोविड नाइन्टीन की जो वायरस है उसकी जो वॉल है उसको भी यहाँ पर तोड़ा जा सकता है इस प्रोटीन के ज़रिए, ठीक है। तो ये प्रोटीन काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल यहाँ पर बताई जा रही है। एक होती है थ्रोम्बोसिस। थ्रोम्बोसिस क्या होता है, ब्लड वेसल्स के अंदर जम जाना, थक्कों का जम जाना, उसको कहते हैं thrombosis. Formation of clots within blood vessels, इसको कहते हैं थ्रोम्बोसिस। तो एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड उन्होंने वैक्सीन बनाई, तो बेसिकली उस वैक्सीन के साइड साइड इफ़ेक्ट यही है कि रुधिर के अंदर जो थक्का है वो जम रहा है, ठीक है। तो यूरोपियन कंट्रीज़ ने मना कर दिया कि हम इस वैक्सीन को यूज़ नहीं करेंगे और हम इसका जो जो बेसिकली इम्पोर्ट है वो भी बंद कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सब न्यूज़ में रहता है, आपको पता होना चाहिए। एक होते हैं मूविंग ब्लैक होल्स। तो सिंपल ब्लैक होल्स तो होते हैं, लेकिन साथ ही मूविंग ब्लैक होल्स भी यहाँ पर आपको दिखते हैं जो कि एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र पर गति करते रहते हैं। तो ऐसा ही first moving super massive black hole यहाँ पर डिस्कवर किया गया साइंटिस्ट के द्वारा, और इन्होंने कहा कि हमारे सूरज से भी तीन मिलियन गुना बड़ा ये यहाँ पर है, ठीक। तो ये ब्लैक होल हमारी गैलेक्सी मतलब अपनी ही खुद की गैलेक्सी में यहाँ पर चक्कर लगा रहा था, और जो कि पृथ्वी से 228 मिलियन लाइट ईयर्स अभी है। गैलेक्सी का नाम याद मत रखिए, फैंसी नाम नहीं है, ठीक है। तो हमने 10 ब्लैक होल्स को डिस्कस किया, स्टडी किया, और उनमें से पता चला कि एक जो है जो सेंटर में है वो यहाँ पर मूव कर रहा था, ठीक है। तो दूसरी किसी और गैलेक्सी की बात हो रही है, हमारी गैलेक्सी की बात नहीं हो रही, तो किसी और गैलेक्सी में ऐसा काम चल रहा था, ठीक है। अगर हम इनकी मूविंग स्पीड देखें तो लगभग आप यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हैं वन लाख माइल्स पर आवर की स्पीड यहाँ पर देखने को मिलती है उस गैलेक्सी के अंदर। क्यों ये यहाँ पर मोशन कर सकता है, तो मोशन के दो कारण हैं। पहला कि दो बड़े black hole, super massive black hole यहाँ पर मर्ज हो रहे हों, तो मर्ज हो रहे हों, हो सकता है किसी का प्रेशर ज़्यादा हो तो वो उस दिशा में मूव करने लगा हो, ठीक है। दूसरा क्या है, one in the binary system of the black holes, ठीक है। तो ये सब छोटी छोटी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि इस तरीके की भी चीज़ें यहाँ पर होती हैं। तो ये moving black hole representation image यहाँ पर है। ओके, एक होता है आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस। आपने फोटोसिंथेसिस का नाम सुना होगा, ठीक है। तो सूरज के प्रकाश में यहाँ पर सी ओ टू बेसिकली जो है वो एब्जॉर्ब कर ली जाती है। फोटोसिंथेसिस जो प्रोसेस है सेम ऐसी ही सिंथेसिस की प्रोसेस बनाई गई है लैब के अंदर, उसको कहा जाता है आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस। इसके अंदर हमने एक कैटालिटिक सिस्टम का यूज़ किया है और साथ ही फोटोसेंसिटाइज़र का यूज़ किया है। फोटो एक ऐसी डिवाइस होती है जो कि एब्जॉर्ब कर लेती है लाइट को एंड जो इलेक्ट्रॉन्स फिर उसके अंदर चार्ज हुए उनको दूसरे मॉलिक्यूल्स को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। इस तरीके से ये क्या काम करता है, सोलर पावर का यूज़ करता है और सी ओ टू को रिड्यूस करने का काम करता है, जैसा कि फोटोसिंथेसिस के अंदर भी होता है। ठीक, तो बेसिकली जैसे नेचुरल तरीके से होता है कि एक पत्ती है और वो यहाँ पर फोटोसिंथेसिस का वर्क कर रही है, उसी तरीके से हमने यहाँ पर एक लीफ जो है वो क्रिएट की है। It is similar to the artificial leaf, ठीक है, जो कि रिड्यूस करेगी carbon dioxide in the atmosphere, जिसको कहते हैं फोटोसिंथेसिस, और उसी तरह के की प्रोसेस पर ये यहाँ पर आधारित है। ठीक, दो तीन चीज़ें यूज़ करेगी जैसे सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, और चेंज कर देगी यहाँ पर उसको लिक्विड फ्यूल में। तो हमको यहाँ पर बेसिकली जो फोटोसिंथेसिस के दौरान ग्लूकोज वगैरह बनता है, इसी तरीके से यहाँ पर चीज़ें जो है वो निर्माण की जाएंगी। सॉलिड जो सॉरी लिक्विड फ्यूल है वो यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा इस आर्टिफिशियल फोटोसिंथेसिस के थ्रू। आगे चलते हैं तो इंडिया के अंदर हीलियम का क्राइसिस आ चुका है। भाई कहने का मतलब ये है कि इंडिया में हीलियम के भंडार हैं नहीं। हीलियम का यूज़ होता है एम आर आई स्कैन में, जैसे मैग्नेटिक रिसोर्स इमेजिंग, ठीक है। तो जब आप एम आर आई कराने जाते हैं तो वहाँ पर हीलियम गैस का यूज़ किया जाता है। साथ ही इंडिया के बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं Science and Technology के जहाँ पर हीलियम का यूज़ किया जाता है। गुब्बारों में जो हवा भरी जाती है वो भी हीलियम ही होती है, ठीक है। तो हम हीलियम का जो इम्पोर्ट करते हैं यूएस से, याद रखना, तो यूएस ने यहाँ पर कहा है कि हम यहाँ पर अब हीलियम का एक्सपोर्ट नहीं करेंगे। हीलियम का एक्सपोर्ट यूएस ने बंद कर दिया है। अब हीलियम का एक्सपोर्ट बंद कर दिया है तो इंडिया को कहाँ से मिलेगी? तो इंडिया आ, आ, को खुद अपने भंडार ढूंढने पड़ेंगे इंडिया के अंदर, और वही भंडार इंडिया के अंदर मिल नहीं रहे हैं, ठीक। तो हम कतर पर भी डिपेंड हो सकते थे, कतर भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो है वो एक्सपोर्ट करता है हीलियम का, बट कतर के साथ दिक्कत यह है कि उसके ऊपर सैंक्शंस बहुत ज़्यादा लगती रहती हैं। कभी कभी सऊदी अरब अमीरात, संयुक्त अरब अमीरात है या सऊदी अरब है, ये सब भी यहाँ पर सैंक्शंस लगाते रहते हैं, और फिर यूएस के सैंक्शंस तो अलग हैं ही, ठीक है। तो वो सस्टेनेबल तरीका नहीं है, तो हमें अपने भंडार खुद ही ढूंढने पड़ेंगे। तो यही बात यहाँ पर हो रही है कि क्या इंडिया आत्मनिर्भर बन सकता है हीलियम के प्रोडक्शन में। तो एक दो पॉइंट यहाँ पर आपके काम का ये हो जाता है कि हम लगभग पचपन हज़ार करोड़ रुपए की हीलियम हर साल यूएस से मंगाते हैं, ठीक है। बट अब यूएस ने मना कर दिया है कि हम नहीं देंगे। तो यहाँ पर दो साइंटिस्ट का नाम है, एक है सैटियन बोस एंड एक है श्यामदास चटर्जी। तो इन दोनों ने पहली बार इस चीज़ को डिस्कस किया और इन्होंने देखा कि बॉइलिंग वाटर से जितनी भी गैसेस निकल रही हैं उनमें लगभग दो परसेंट हीलियम है, ठीक है। बॉइलिंग वाटर याद रखिएगा, तो बॉइलिंग वाटर जहाँ जहाँ होगा वहाँ से हीलियम गैस निकल रही होगी। और इसी दिशा में इन्होंने बेसिकली एक अब यहाँ पर क्या हुआ है, एक चीज़ मिली है राजमहल वॉल्केनिक बेसिन। तो राजमहल वॉल्केनिक बेसिन जो है वो छत्तीसगढ़ के वो सॉरी झारखंड के अंदर है और बेसिकली वहाँ पर हीलियम के बड़े भंडार देखने के लिए मिले हैं। तो आपको याद रखना है कि राजमहल वॉल्केनिक बेसिन के अंदर हीलियम के भंडार देखने को मिले हैं और वॉल्केनिक बेसिन का मतलब आप समझिए कि वहाँ पर वाटर बॉयल हो रहा होगा और उसमें से हीलियम जो है वो यहाँ पर निकल रही होगी। तो वो हीलियम के भंडारों की इंडिया थोड़ी सी आपूर्ति कर सकता है और इंडिया का जो टारगेट है सत्तर million cubic metre per year यहाँ पर हीलियम चाहिए। हो सकता है कि यहाँ से थोड़ा सा टारगेट पूरा हो जाए, बाकी हम इंपोर्ट्स के थ्रू कहीं ना कहीं से करेंगे, ठीक है। तो ये जो राजमहल बेसिन है ये हमारी हेल्प कर सकता है फ्यूचर एक्सप्लोरेशन में और हमारी जो हीलियम की डिमांड है उसको बढ़ाने में मदद कर सकता है, ठीक है। तो इस आर्टिकल के अंदर इतना ही काम का था, राजमहल बेसिन के बारे में आपको पता होना चाहिए। आगे चलें तो Indian SARS COVID two genome consortium यहाँ पर बनेगा, गवर्नमेंट इसको सेटअप करेगी, पूरा नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है। इन I N S A C O G यहाँ पर बेसिकली बनाया जाएगा। पूरे इंडिया के अंदर सार्स कोविड टू के कितने जीनोम सर्विलियंस यहाँ पर मतलब जीनोमिक सर्विलियंस को पूरा मैप किया जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो ये कंसोर्टियम बनाया गया है और अनाउंस किया गया है union minister of science and technology, earth sciences and family wealth family and health and family welfare के द्वारा, ठीक। तो टेन रीजनल जीनोम सीक्वेंसिंग लेबोरेटरीज हैं, वो सारी इकट्ठा होंगी और इसको यहाँ पर जीनोमिक सर्विलेंस करेंगी कोविड जो यहाँ पर वायरस है उसका, ठीक है, इंडिया के अंदर। तो इंडिया में कितने तरह का यहाँ पर जो कि वेरिएंट है वो सब इन सब चीज़ों को यहाँ पर इसका सर्विलेंस किया जाएगा, मैप किया जाएगा। उसके बाद इंडिया और फ्रांस ने यहाँ पर लॉन्च किया अपना third space mission, third joint space mission. तो स्पेस मिशन काफ़ी ज़्यादा लॉन्च हो रहे हैं, पिछले हमने काफ़ी स्लाइडों में देखे भी। तो उसी क्षेत्र में इंडिया एंड फ्रांस ने भी लॉन्च किया है। तो इस मिशन का नाम है Trishna, Trishna mission, thermal infrared imaging satellite for high resolution natural resource assessment, ये इसका पूरा नाम है। और इससे पहले, क्योंकि ये तीसरा है तो दो पहले भी लॉन्च हो चुके हैं, एक 2011 में लॉन्च हुआ था, इसका नाम था मेगा ट्रॉपिक, और एक 2013 में लॉन्च हुआ था, ये था सरल अल्टिका, ठीक है। तो ये तीनों नाम आपको पता होना चाहिए, पूछ लेगा क्या है मेगा ट्रॉपिक, सरल अल्टिका एंड तृष्णा, अभी अभी न्यूज़ में क्या है ये। तो ये इंडिया और फ्रांस के बीच में जॉइंट कोऑपरेशन मिशंस हैं, ठीक है। तो क्या किया जाएगा भाई, वही किया जाएगा जो हर किसी मिशन में किया जाता है, ठीक है। स्टडी किया जाएगी अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट मिशंस की, थर्मल इंफ्रारेड इमेजर्स, उन सबको यहाँ पर यूज़ किया जाएगा, ठीक है। तो वही सब चीज़ें हैं कि स्पेस एक्सप्लोरेशन किया जाएगा, ठीक है, स्पेस में कोऑपरेशन किया जाएगा, इंटरनेशनल कोऑपरेशन को बढ़ावा दिया जाएगा, रिसर्च की जाएगी, ठीक है। तो इंफॉर्मेशन एक्सचेंज की जाएगी वगैरह वगैरह चीज़ें आपको यहाँ पर लिख देनी है अपने ही मन से। <coughs> ओके, आगे चलते हैं तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने यहाँ पर साइन किया है इसराइल के स्टार्टअप फिनर्जी के साथ एक MOU in the field of metal air battery और एल्यूमिनियम एयर बैटरी। तो अब लिथियम आयन बैटरी के बारे में आपने सुना होगा, एक नई बैटरी आई है एल्यूमिनियम एयर बैटरी। इसके अंदर क्या होगा, जो हवा है वहाँ से ऑक्सीजन उठा ली जाएगी और साथ ही एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड का सॉल्यूशन लिया जाएगा, उनका ऑक्सीडेशन किया जाएगा और हमें बिजली मिलेगी, इलेक्ट्रिसिटी। तो ये हमारे काम का क्यों है? क्योंकि लिथियम आयन बैटरी जो है, इंडिया में लिथियम के रिसोर्सेज नहीं है, याद रखिएगा। India doesn't have enough lithium resources, but हमारे पास एल्यूमिनियम के रिसोर्सेज काफ़ी हैं, तो हम ये बैटरी डेवलप कर सकते हैं। दूसरा, ये बहुत सस्ती है, चीप है। और तीसरा, ये बेसिकली इसकी जो एनर्जी डेंसिटी है वो भी काफ़ी ज़्यादा है। मतलब, मतलब, मतलब ये कि अगर ये एक बेसिकली चार सौ किलोमीटर चलती है तो लिथ, लिथियम आयन सिर्फ 200 किलोमीटर ही चल पाती है उतने ही चार्जिंग में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि 400 किलोमीटर यानी लगभग दुगनी क्षमता से ये यहाँ पर वर्क करती है। दिक्कत ये है कि आप इसको सिर्फ एक बार रिचार्ज कर सकते हैं, इसको दोबारा से रिचार्ज नहीं कर सकते, ठीक है। मतलब रिचार्ज आप कर ही नहीं सकते आप, ठीक है। तो इनको बदलना ही पड़ेगा और लिथियम आयन बैटरी में ऐसा नहीं है, वो रिचार्ज की जा सकती है। तो सबसे बड़ी दिक्कत भी यहाँ पर ये है। दूसरी बात करें तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने अपना एक स्पेस टेक्नोलॉजी इंक्यूबेशन सेंटर खोला है राउरकेला एनआईटी के अंदर, ठीक है, एनआईटी राउरकेला के अंदर, और उसके अंदर रिसर्च की जाएगी एंड प्रोडक्ट डेवलपमेंट किया जाएगा स्पेस टेक्नोलॉजी के फील्ड में, ठीक। तो इस स्टार्टअप्स को किस तरीके से प्रमोट किया जाए, कैपेसिटी बिल्डिंग किस तरीके से की जाए, इनोवेशन कैसे किया जाए, रिसर्च की कैसे की जाए, इनोवेशन एंड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, science and technology, space technology के क्षेत्र में, उन सब के ऊपर यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, झारखंड एंड अंडमान, इन सब इलाकों में किस तरीके से की जाए। एनआईटी राउरकेला में ये खोला गया है इंक्यूबेशन सेंटर। आगे चलें तो नासा और इसरो ने साथ मिलकर के डेवलप किया है synthetic aperture radar, N I S A R, NASA ISRO synthetic aperture radar, दुनिया का पहला ट्विन रडार सैटेलाइट सिस्टम। इसके अंदर दो बैंड का यूज़ किया जाएगा, एक है एस बैंड और एक है एल बैंड, ठीक है। तो एस बैंड इसरो लॉन्च करेगा, इसके अंदर बेसिकली लगाया जाएगा और फिर नासा यहाँ पर इंटीग्रेट करेगा इसको एल बैंड के साथ, और इस पूरे मिशन को कहा जा रहा है निसार, एन आई एस ए आर, ठीक है। तो टेक्नोलॉजी का नाम है S A R, basically synthetic aperture radar. ये क्या टेक्निक है? देखिए, जब हम इमेजेस लेते हैं तो इमेजेस लेने में इमेज बहुत ज़्यादा क्लियर आए तो उस इमेज को क्लियर लाने के लिए इस टेक्निक का यूज़ किया जाता है। Fine resolution images from resolution limited radar system. तो जिन रडार सिस्टम्स की इमेज लेने की क्षमता लिमिटेड है उसको यहाँ पर बढ़ाने का काम ये करेगा। इसरो और नासा के बीच में ये प्रोग्राम है और प्रोग्राम लॉन्च किया जाएगा 2022 को सतीश धवन सेंटर श्रीहरिकोटा से, और पोलर ऑर्बिट में इसको लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए। उसके बाद बात करें तो एक है पोंग डैम, और हिमाचल के अंदर, और वहाँ पर एवियन इन्फ्लुएंजा से बहुत ज़्यादा माइग्रेटरी बर्ड्स की डेथ देखने के लिए मिल रही है। तो एवियन इन्फ्लुएंजा एक वायरल डिजीज़ है और इन्फ्लुएंजा टाइप ए वायरस के थ्रू होती है, ये कंटेजियस है, ठीक है, और एक बर्ड से दूसरे बर्ड या एनिमल को फैल सकती है। ये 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 अफेक्ट करती है ह्यूमंस को भी, तो ह्यूमंस को भी इन्फेक्ट करती है ये यहाँ पर। एंड और बेसिकली डायरेक्ट कांटेक्ट में अगर आ जाएं आप किसी ऐसे या एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस के, तो यहाँ पर आपको ये हो सकता है, या कंटेमिनेटेड एनवायरनमेंट हो जिसमें आप यहाँ पर घूम रहे हैं तो यहाँ पर ये आपको हो सकता है। उसके बाद बात करें तो यहाँ पर ब्लैक होल्स की जो यूनिफाइड कॉल है उसके बारे में दिया गया है। बेसिकली इस आर्टिकल के बारे में मैं आपको यहाँ पर क्या बताना चाहता हूँ वो ये है, ये और ये आपके सिर्फ काम का है। काम का ये है कि आपसे पूछ सकता है what is LIGO, Virgo and KAGRA, ठीक है। तो ये डिटेक्टर्स हैं जो कि ग्रेविटेशनल वेव्स को मापने का काम करते हैं, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। दूसरी चीज़ अगर आप यहाँ पर देखें तो विर्गो डिटेक्टर जो है वी I R G हो, ये डेवलप किया गया इटली के द्वारा, और C K A G R A KAGRA detector Japan के द्वारा, और लीगो इंडिया का खुद का डिटेक्टर है ग्रेविटेशनल वेव्स को नापने के लिए जो कि ब्लैक होल से एसोसिएटेड है, ठीक है। तो ये चीज़ें पता होनी चाहिए। दूसरा एक है सूर्य किरण एरोबेटिक टीम, ये बेसिकली सिक्योरिटी का करंट अफेयर था, और ये जो टीम है यहाँ पर, और सरंग हेलीकॉप्टर डिस्प्ले टीम, ये दोनों टीम साथ मिलकर के श्रीलंका की एयरफोर्स जो कि सत्तरवीं अपनी एनिवर्सरी मना रही है वहाँ पर जाएंगे कोलंबो में और वहाँ पर पार्ट लेंगे, ठीक है। तो ये टीम यहाँ पर बनाई गई थी 1996 में और 2015 में इनको यहाँ पर इक्विप कर दिया गया था, ठीक है, और ज़्यादा हॉक ट्रेनर्स इनको यहाँ पर दिए गए थे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए इसके बारे में कि सूर्य किरण एरोबेटिक टीम है क्या। ये हमारी लास्ट स्लाइड है और टोटल लगभग पचपन स्लाइड्स हम यहाँ पर कवर कर चुके हैं, ठीक है। तो Science and Technology के क्षेत्र में इतने ही करंट अफेयर यहाँ पर न्यूज़ में आए और यही आपको जो है वो बेसिकली इतनी ही स्पीड से आपको पढ़ने हैं, ठीक है। तो इसरो के बारे में काफ़ी न्यूज़ थी, नासा के बारे में थी, बहुत सारे सैटेलाइट लॉन्च किए गए, ब्लैक होल्स, ग्रेविटेशनल वेव्स, ये सब काफ़ी कुछ इसके अंदर था। बहुत सारे जॉइंट कॉपरेशन भी थे, space cooperation, science tech cooperation, उन सबको भी यहाँ पर याद रखने की कोशिश कीजिए। Thanks for watching, take care.